नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में करेंगे राजस्थान PTET एग्जाम के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के 120 क्वेश्चंस। तो इसमें हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगला क्वेश्चन है, देखिए आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, ऊपर करते हैं और देखते हैं तो पहला क्वेश्चन क्या बनता है। राजस्थान का जो अक्षांशीय विस्तार है वो कितना है? तो ऑप्शन ए तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री ग्यारह मिनट उत्तरी अक्षांश। अगला क्वेश्चन है, राजपूत राज्यों के प्रशासनिक परिवर्तन में ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार का मुख्य उद्देश्य था। तो ऑप्शन बी राज्यों के राजस्व पर अधिकार। अगला क्वेश्चन बनता है, डाकन प्रथा में मुख्य रूप से क्या किया जाता था? तो ऑप्शन ए हो जाएगा स्त्रियों को डाकन मानकर उन्हें मार डालना। ब्रिटिश सैनिकों ने राजस्थान के सैनिकों को प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान कब पराजित किया था? तो ऑप्शन सी हो जाएगा तीस मार्च अठारह सौ उनसठ। ब्रिटिश सैनिकों ने किस जनरल के नेतृत्व में विद्रोही सैनिकों को पराजित किया था? तो option B general Roberts. Rajasthan के निवासियों की सभ्य वेशभूषा थी। तो ऑप्शन डी हो जाएगा ये सभी, मतलब पगड़ी भी थी, अंगरखिया थी और दुपट्टा। नेक्स्ट है, किस प्रथा के अनुसार पत्नी अपने पति को छोड़कर किसी अन्य पुरुष के साथ रह सकती है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा नाता। डाकन प्रथा मुख्य रूप से किस जाति में पाई जाती थी? तो ऑप्शन ए भील व मीणा। लोक नाट्यों का मेरू नाट्य किसे कहा जाता है? तो गबरी। बांसवाड़ा व डूंगरपुर क्षेत्र में प्रचलित नृत्य है। तो ऑप्शन डी गबरी नृत्य। राजस्थान राज्य का दक्षिणतम बिंदु बांसवाड़ा जिले का कौन सा गांव है? तो बोरकुंड गांव। जयपुर के निकट स्थित राज्य का पहला गांव जहां साइबर कियोस्क की स्थापना की गई है। तो ऑप्शन सी काला डेरा। जयपुर जिले में बैराट की पहाड़ियों से निकलने वाली नदी रामगढ़ दौसा में बहती हुई आगरा जिले में यमुना में मिल जाती है। तो ऑप्शन डी बाणगंगा। पश्चिमी चक्रवातों तथा गर्त से गर्तों से वार्षिक वर्षा का 10 से 20 प्रतिशत किन जिलों को प्राप्त होता है? तो जयपुर, दौसा, अलवर और सीकर।
राजस्थान के पश्चिमी भाग में तापमान की अतिशयता का निम्नलिखित में से प्रमुख कारण है। तो ऑप्शन बी धरातल का स्वभाव। खेजड़ी और बबूल प्रकार की वनस्पति की प्रधानता निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में अधिक है? तो ऑप्शन बी शेखावटी क्षेत्र। राज्य के किस भाग में सर्वाधिक वनस्पति पाई जाती है? तो ऑप्शन डी दक्षिणी भाग। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा था? तो ऑप्शन बी पंडित जवाहरलाल नेहरू। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में बाड़मेर में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय वास्तु सम्मेलन में किस वास्तुकार को वास्तु मार्तंड की उपाधि से अलंकृत किया गया है? तो ऑप्शन ए तुलसीदास सोनी। किस दुर्ग के बारे में अबुल फजल ने कहा था कि अन्य सभी दुर्गें दुर्ग नंगे हैं जबकि यह दुर्ग बख्तरबंद है? तो रणथंभौर। राज्य में सामुदायिक जलोत्थान सिंचाई कार्यक्रम किस परियोजना के अंतर्गत शुरू किया गया? तो कृषि विकास परियोजना। पटुओं की हवेली जो है वो कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन बी जैसलमेर। राष्ट्रीय उच्च मार्ग संख्या चौदह जिसकी लंबाई 310 किलोमीटर है, किन स्थानों से होकर गुजरता है? तो ब्यावर, पाली, सिरोही, आबू रोड और कांडला इनसे होकर गुजरता है। राजस्थान के विभिन्न जिलों में 2001 से 11 तक जनसंख्या की सर्वाधिक वृद्धि जिस जिले में हुई है वह जिला है? तो ऑप्शन बी जैसलमेर। दक्षिणी राजस्थान की गाने बजाने वाली जनजाति जो है वो कौन सी है? तो ऑप्शन डी गरासिया जनजाति। आहड़ सभ्यता के लोगों को किस खाद्य पदार्थ की जानकारी थी? तो ऑप्शन बी चावल। राजस्थान के किस शहर में कृषि विश्वविद्यालय है? तो ऑप्शन सी बीकानेर। राजस्थान सहकारिता संघ का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन ए जयपुर। पशु गणना के आधार पर राज्य में सर्वाधिक पशु घनत्व किस जिले का है? तो ऑप्शन डी डूंगरपुर। बीकानेर राज्य की स्थापना निम्न में से किस शासक ने की थी? तो ऑप्शन बी राव बीका।
राजस्थान सेवा संघ की स्थापना जो है वो किसने की थी? तो विजय सिंह पथिक। उन्नीस सौ उनतालीस में प्रजामंडल की मान्यता के लिए भरतपुर के सत्याग्रह में किसने भाग लिया था? तो जुगल किशोर चतुर्वेदी। सांगड़ी प्रथा का अर्थ क्या है? तो ऑप्शन डी बधुआ मजदूर। किस स्वतंत्रता सेनानी ने अपनी युवावस्था में अंग्रेजों के दिए हुए राय बहादुर खिताब को वापस कर दिया था? तो जमनालाल बजाज। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन का प्रचार डूंगरपुर रियासत में किसने किया था? तो भोगीलाल पांड्या। कौन सा नृत्य भील जाति द्वारा किया जाने वाला खेल नृत्य है जो होली के तीसरे दिन खेला जाता है? तो ऑप्शन ए नेजा नृत्य। उत्तर पश्चिम में सिंधु बेसिन और पूर्व में गंगा बेसिन के मध्य जल विभाजन का कार्य कौन सी पर्वत श्रृंखला करती है? तो ऑप्शन सी अरावली पर्वत श्रृंखला। कपूरडी और जालिपा में विद्युत उत्पादन हो रहा है, तो ऑप्शन डी सौर ऊर्जा से। आहड़ सभ्यता में स्त्रियों के आभूषण किस धातु से बने होते थे? तो लोहा, एफई से। अगला, जब बारात वधू पक्ष के घर पहुँच जाती है तो वधू पक्ष वाले वर पक्ष की अगवानी करते हैं, तो इसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन बी सागेला या ठुमाब कहते हैं। राजस्थान का ऐतिहासिक जौहर किस किले में हुआ था? तो ये हुआ था ऑप्शन सी चित्तौड़गढ़ दुर्ग। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ एवं वज्र की सांस्कृतिक परंपराओं के समन्वय से किस शैली का विकास हुआ? तो ये हुआ ऑप्शन ए नाथ द्वारा शैली का विकास हुआ। खानवा में बाबर के विरुद्ध सांगा की सहायता के लिए मालदेव के नेतृत्व में कौन सी सेना भेजी गई थी? तो ऑप्शन बी हो जाएगा मारवाड़ी सेना। राजस्थानी एवं गुजराती भाषा का जो विकास है वो किससे हुआ है? तो ये हुआ है गुर्जरी अपभ्रंश से। परंपरागत राजस्थानी पहचान की विशिष्ट वेशभूषा है, तो ऑप्शन बी साफा। मध्य युग में राजस्थान में परिवर्तन आने का कारण क्या था? तो ये था ऑप्शन ए इस्लाम धर्म का प्रभाव।
जो कारवां व काफिले को लूटते थे उन्हें क्या कहा जाता था? तो ऑप्शन ए धाबड़िया कहा जाता था कहा जाता था। राजस्थान का वह संप्रदाय जिसने समाज में सुधार लाने हेतु रूढ़ियों का विरोध, हिंदू मुस्लिम एकता तथा जीवन में नैतिकता अपनाने हेतु शुद्ध आचार संहिता स्थापित करने पर बल दिया। तो ऑप्शन बी लालदासी संप्रदाय। राजस्थान की सर्वाधिक प्रसिद्ध लोक देवी हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो शीतला माता। कौन सा युग्म सत्य है? तो सही वाला बताना है। तो ऑप्शन डी सभी। पहला है एडवेंचर स्पोर्ट्स, ये है कोटा में। शरद महोत्सव ये है माउंट आबू में। वज्र ब्रज महोत्सव ये है अलवर में। अगला निम्नलिखित में से असंगत को चुनिए, तो आपको गलत वाला बताना है। एक में हस्तकलाएं हैं, दूसरे में स्थल हैं, तो इसमें गलत हो जाएगा ऑप्शन बी, बाकी के तीन हो जाएंगे सही। जैसे कि थेवा कला, ये स्थल हो जाएगा प्रतापगढ़। तारकसी के जेवर, ये हो जाएगा नाथ द्वारा। और फण चित्रण, ये हो जाएगा शाहपुरा। अगला है कोंकण तीर्थ के नाम से कौन सा स्थान जो है वो प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन भी हो जाएगा पुष्कर। बेणेश्वर मेला किस जिले में आयोजित होता है? तो बेणेश्वर मेला आयोजित होता है ऑप्शन बी डूंगरपुर में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित अभयारण्यों व उनके प्रमुख वृक्षों को सुमेलित करना है कोड के माध्यम से। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। पहला देखिए जयसमंद अभयारण्य, ये हो जाएगा केवड़ा वृक्ष के लिए, और दर्रा हो जाएगा धोकड़ा, और सीता माता ये हो जाएगा सागवान वृक्ष के लिए, और जमुआ रामगढ़ ये हो जाएगा खस के उत्पादन के लिए, खस वृक्ष के लिए। राज्य की सबसे बड़ी मीठे पानी की कृत्रिम झील का नाम क्या है? तो जयसमंद। अगला, राजस्थान का कितना भाग पाकिस्तान से जुड़कर अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? तो 1070 किलोमीटर। रेगिस्तान का मार्च किसे कहते हैं? तो रेगिस्तान का आगे बढ़ना। माही नदी किन किन राज्यों से होकर जाती है? तो ऑप्शन ए मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। निम्न में से असंगत बताइए, तो गलत वाला बताना है ऑप्शन बी, बाकी के तीन सही हैं। जैसे कि राज्य के सबसे नज़दीक बंदरगाह है कांडला, सर्वाधिक वर्षा वाला जिला है झालावाड़, और सर्वाधिक ठंडा स्थान है माउंट आबू।
अलवर का इलाका कहलाता था तो ऑप्शन बी साल्व प्रदेश। अगर गाइस पूछा जाता है सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है तो झालावाड़ है और सर्वाधिक ठंडा स्थान हो जाएगा माउंट आबू। क्वेश्चन है गाइस, राजस्थान का देशांतरीय विस्तार कितना है? तो ऑप्शन सी उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर। मूर्ति पूजा और तीर्थ यात्रा में अविश्वास प्रकट करने के साथ साथ जाति प्रथा का घोर विरोध करने वाले संत कौन थे? तो ऑप्शन ए हो जाएगा रामदेव जी। राजस्थान की चकवाड़ा घटना किससे संबंधित है? तो ऑप्शन सी चारागाह का उपयोग। नसीराबाद अजमेर की छावनी के सैनिकों ने विद्रोह की घोषणा जो है वो कब की थी? तो ऑप्शन बी 28 मई अठारह सौ सत्तावन। राजस्थान में स्वदेशी आंदोलन के दौरान संप किसने स्थापित की थी? तो ऑप्शन डी श्री भोगीलाल पंड्या। मौसर किसे कहते हैं? तो मौसर कहते हैं ऑप्शन सी राजस्थान में मृत्यु भोज की प्रथा। मध्यकालीन युग में राजस्थान में परिवर्तन आने का प्रमुख कारण क्या था? तो ऑप्शन ए इस्लाम धर्म का प्रभाव। सावन भादों में यह नृत्य प्रदेश में नाटक के रूप में प्रस्तुत होता है। तो ऑप्शन ए गबरी नृत्य ये होता है सावन भादों में होता है। किस वाद्य यंत्र को बजाने की विशेष पद्धति डूंगरपुर क्षेत्र में तेरह ताली कहलाती है? तो ऑप्शन सी मंजीरा मंजीरा। राजस्थान राज्य का पश्चिम बिंदु जैसलमेर जिले का कौन सा गांव है? तो ऑप्शन बी कटारा गांव। राजस्थान में जयपुर के समीप किस स्थान पर फिल्म सिटी स्थापित की जा रही है? तो जामडोली जयपुर। उदयपुर की गोगुंदा पहाड़ी से निकलने वाली आयड नदी का दूसरा नाम है? तो ऑप्शन सी बेड़च। राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कृषि जलवायु खंड कौन सा है? तो ऑप्शन ए आर्द्र दक्षिणी मैदानी क्षेत्र। राजस्थान में मावठ कहते हैं तो किसको कहते हैं? ऑप्शन सी जनवरी में पश्चिमी विक्षोभों से वर्षा। राज्य के बीहड़ क्षेत्रों में उगने वाली प्रमुख प्राकृतिक वनस्पति का प्रकार है तो ऑप्शन ए बबूल खैर। प्राकृतिक वनस्पति के वितरण को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? तो ऑप्शन बी जलवायु। राजस्थान के जल साधनों का भारत में के कुल जल साधनों में प्रतिशत हिस्सा क्या है? तो ऑप्शन सी एक प्रतिशत।
गढ़ तो खालिस्तान, बाकी सब गड़ैया, उक्ति में रिक्त स्थान को भरें। तो यहाँ पर क्या भरा जाएगा? ऑप्शन बी चित्तौड़गढ़। दिलवाड़ा मंदिर के प्रांगण में कितने मंदिर निर्मित किए गए हैं? तो ऑप्शन डी पाँच। सीमा क्षेत्र विकास कार्यक्रम में सम्मिलित जिले हैं। तो ऑप्शन बी श्री गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर व बाड़मेर। पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र उम्मेद भवन किस नगर में स्थित है? तो ऑप्शन ए जोधपुर। राज्य के अधिकांश रेल मार्ग किस रेलवे क्षेत्र के प्रशासनिक नियंत्रण में है? तो उत्तर पश्चिमी रेलवे। राजस्थान के किस जिले में मानव बसावट संरचना या कह सकते हैं ह्यूमन सेटलमेंट का घनत्व अधिकतम है? तो ऑप्शन ए जयपुर में। निम्न में से कौन सी विवाह प्रथा गरासिया जनजाति से संबंधित नहीं है? तो ऑप्शन डी गंधर्व विवाह। बाकी के तीन है जैसे कि मोरबंदिया, पहरावना और ताड़ना। अगला है आहड़ सभ्यता के लोगों की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या रहा था? तो ऑप्शन बी पशुपालन। राजस्थान में भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल उगाई जाती है? तो ऑप्शन सी उड़द। उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा हेतु राज्य में उपभोक्ता आयोग का गठन कब किया गया था? तो ऑप्शन सी चौदह दिसंबर उन्नीस सौ छियासी। भेड़ की ऐसी कौन सी किस्म है जो लंबी यात्रा करने में समर्थ है तथा शीघ्र ही रोग पीड़ित नहीं होती? तो ऑप्शन बी मारवाड़ी। अकबर ने बिहार और बंगाल का सूबेदार निम्न में से किसको नियुक्त किया? तो ऑप्शन बी मान सिंह। राजस्थान में किसान आंदोलन के लिए आधार भूमि किसने तैयार की थी? तो विजय सिंह पथिक। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान हरिदेव जोशी ने किस आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन। विवाह के उपरांत बारात विदा होते समय वर व उसके पिता सहित समस्त बारातियों को वधू पक्ष की ओर से यथाशक्ति नकद राशि दी जाती है, उसे क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं ऑप्शन सी पहरावणी या रंगबरी। अजमेर में क्रांतिकारी गतिविधियों को किसने आगे बढ़ाया था? तो अर्जन लाल सेठी। वर्तमान में उदयपुर जिले में सेकड़ गांव निवासी शंकर दास का दल कौन से नृत्य में ख्याति अर्जित कर रहा है? तो ऑप्शन सी तेरह ताली।
गीदड़ नृत्य विशुद्ध रूप से पुरुषों का नृत्य है। इस नृत्य में कुछ पुरुष जो महिलाओं के वस्त्र धारण कर भाग लेते हैं उन्हें कहा जाता है, तो उन्हें कहते हैं ऑप्शन सी गणगौर। राजस्थान के किस संभाग में सर्वाधिक नदियां पाई जाती हैं? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी कोटा संभाग में। निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा शहर सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो चित्तौड़गढ़। राजस्थान का शहर निम्न में से किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन सी जय नारायण व्यास को। सीकर जिले की ग्रामीण क्षेत्र की स्त्रियों द्वारा उपयोग में लाए जाने वाले सुरलिया, भूचरिया और पाटी सूलिया नामक आभूषण शरीर के किस अंग में पहने जाते हैं? तो ऑप्शन ए कान में पहने जाते हैं। राजस्थान के किस नगर को सूर्य नगरी के नाम से जाना जाता है? तो जोधपुर। जोधपुर नगर का संस्थापक कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राव जोधा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपूताना प्रांतीय देसी राज्य प्रजा परिषद के प्रथम अध्यक्ष वर्ष 1946 में कौन थे? तो ये थे ऑप्शन डी गोकुल भाई भट्ट। जयसिंह के बाद आमेर का शासक जो है वो कौन बना था? तो ये बना था ऑप्शन ए प्रताप सिंह। 1733 ईस्वी में जीज मोहम्मद शाही पुस्तक जो है वो किस ज्ञान से संबंधित है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा नक्षत्रों के। मेवाड़ के इतिहास में उस सेविका का नाम बताइए जिसने राजकुमार को बचाने के लिए अपने बच्चे की कुर्बानी दे दी थी। तो पन्ना धाय। राजस्थान का दूसरा सबसे पुराना किला जो है वो कौन सा है? तो कुंभलगढ़ किला। मूसी महारानी की छतरी जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो अलवर। अजमेर में प्रतिवर्ष पहली रजब से नौ रजब तक किसका मेला लगता है? तो ऑप्शन ए उर्स का मेला। ख्याल राजस्थान की लोकप्रिय विधा है। इसका प्रचलन 18वीं शताब्दी के प्रारंभ में हो चुका था। प्रमुख ख्यालों में से कौन सा संबंधित है? तो ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। पहला है हाथ रसी ख्याल, माची ख्याल, ये भी संबंधित है। तुर्रा कलंगी ख्याल, अली बख्शी ख्याल, ये भी है। नौटंकी ख्याल, जयपुरी ख्याल और शेखावटी ख्याल।
राजस्थान में प्रचलित किस नृत्य को नृत्यों का सिरमौर कहा जाता है? तो ऑप्शन सी घूमर को। अगला है, विशुद्ध रूप से पुरुषों द्वारा किए जाने वाले घूमर नृत्य में एक साथ चार या पांच ढोल बजाए जाते हैं। ढोल का मुखिया इसे किस शैली में बजाना शुरू करता है? तो थाकना शैली। ग्रामीण क्षेत्र में पुरुषों के शरीर के ऊपरी भाग में पहना जाने वाला वस्त्र को क्या कहते हैं? तो बख्तरी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई की तरह राज्य में स्थापित संगठन का नाम क्या है? तो भ्रष्टाचार निरोधक विभाग। वह अधिकारी जिसका प्रमुख कार्य आज के नगर पालिका बोर्डों बोर्डों द्वारा किया जाता है, क्या कहलाता था? तो कोतवाल। राज्य की जलवायु शुष्क है, इसका कारण क्या होगा? तो देखिए ऑप्शन ए, सागर से काफ़ी दूर की स्थिति होने के कारण मानसून का कमज़ोर पड़ जाना। राजस्थान में हाड़ौती का पठार में शामिल कौन कौन से ज़िले हैं? तो ऑप्शन ए कोटा है, बूंदी है, झालावाड़ व बारान जिले। मिट्टी की उर्वरता एवं उत्पादकता को प्रभावित करने वाला मुख्य कारक कौन सा है? तो ऑप्शन डी जैविक तत्व। कौन सी नदी डूंगरपुर और बांसवाड़ा जिलों के बीच सीमा बनाती है? तो माही। सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा जो है किस जिले से गुजरती है? तो जैसलमेर से। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, मध्य अरावली क्षेत्र के अंतर्गत सम्मिलित क्षेत्र है? तो शेखावटी निम्न पहाड़ियाँ एवं मारवाड़ पहाड़ियाँ। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।